देश के कौने कौने में मोडन इंठ्रा बना रहा है तेलंगना में भी बीते नव वर्षों में रेल्वे बजेट में लगभग सत्रा गुना की वृद्धी की गई है अभी अस्विनी जी आंकड़ा दे रहे थे इसे नई रेल लाइन बिछाने का काम हो रेल लाइनों की डबलिंग का काम हो या फिर इलेक्ट्रिफिकेशन का काम हो सभी कुछ रिकॉर्ड तेजी से हुआ है आज जिस सिकंद्राबाद और महबुब नगर के बीच रेल लाइन की डबलिंग का काम पुरा हुआ है वो इसी का उदाहरन है इस हैदराबाद और बैंगलोरु की कनेक्टिविटी भी बहतर होगी देश भर के बड़े रेल ले स्टेशनों को आधुनिक बनाने का जो अभियान शुरू हुआ है उसका लाब भी तेलंगना को मिल रहा है सिकंद्राबाद रेल्वे स्टेशन का अभिकाद भी इसी अभियान का हिस्सा है साथियों रेल्वे के साथ ही केंद्र सरकार द्वारा तेलंगना में हाइवे का नेटवर्ग भी तेज गती से विक्सित किया जा रहा है आज चार हाइवे प्रोजेस का सिलान्यास यहां हुआ है तेईस सो करोड की लागत से अकल कोट करनोल सेक्षन को तेरा सो करोड की लागत से महभूम नगर चिंचोली सेक्षन का काम हो करिम नव सो करोड रुप्य की लागत से कलवा कुर्ती कोलापूर हाइवे का काम हो सत्ताइसो करोड की लागत से खंबम देवरापेले सेक्षन का काम हो केंद्र सरकार तेलंगना में आदुनिक नेशनल हाइवे निर्माण के लिए पूरी शक्ती से जुटी है केंदर सरकार के निरंतर प्रयास की वज़े से आज तेलंगना में नेशनल हाइवे की लंबाई दो गुनी हो चुकी है साल 2014 में जब तेलंगना का निर्माण हुआ था तब यहाँ पचीस सो किलो मिटर के आसपास नेशनल हाइवे थे आज तेलंगना में नेशनल हाइवे की लंबाई बढ़ करके पाँच हजार किलो मिटर पहुँच गई इन वर्षों में केंदर सरकार ने तेलंगना में नेशनल हाइवे बनाने के लिए करीब करीब 35,000 करोड रुपिये खर्च किये है इस समय भी तेलंगणा में 60,000 करोड रुपिये के रोड प्रोजेक्ट्स पर काम चल रहा है इसमें गेम चेंजर हाइद्राबाद रिंग रोड का प्रोजेक्ट भी शामील है साथियों केंद्र सरकार तेलंगणा में इंडस्ट्री और खेती दोनों के विकास पर बल दे रहे हैं टेक्स्ट्राइल ऐसा ही उद्योग है जो किसान को भी और मद्दूर को भी दोनों को बल देता है हमारी सरकार ने देश भर में साथ मेगा टेक्स्ट्राइल पार्क बनाना तैक किया है इन में से एक मेगा टेक्स्ट्राइल पार्क तेलंगणा में भी बनेगा इससे युवाओं के लिए नए रोजगार का निर्माण होगा रोजगार के साथ साथ तेलंगणा में सिक्षावर स्वास्त पर भी केंद्र सरकार बहुत निवेश कर रही है तेलंगणा को अपना एम्स देदे को सोभाग्य हमारी सरकार को मिला है एम्स बीबी नगर से जुड़ी अलग-अलग सुविधाओं के लिए भी आज काम शुरू हिये है आज के ये प्रोजेक्ट तेलंगणा में इज अफ ट्रावेल, इज अफ लुइमिंग और इज अफ दुइंग बिजनेस तीनों को बढ़ाएंगे हाला कि साथियों केंद्र सरकार की इन कोशिशों के भीश मुझे एक बात के लिए बहुत पीड़ा है बहुत दुख होता है, दर्द होता है केंद्र के जाधातर प्रोजेक्ट में राज्य सरकार से सयोग न मिलने के कारान हर प्रोजेक्ट में देरी हो रही है बिलंब हो रहा है इससे नुक्षान तेलंगना के लोगों का आप लोगों का हो रहा है मेरा राज्य सरकार से आगर है कि व्यों विकास से जुड़े कारियों में कोई बाधा ना आने दे विकास के कारियों में तेजी लाए बाई और भेनों आज के नए भारत में देश वास्यों की आशाये आकांशाये उनके सपने पूरे करना हमारी सरकार की प्रात्विकता है हम दिन राद मेहनत करके इसी कोशिश में जुटे हैं लेकिन कुछ मुठी भर लोग विकास के इनकारियों से बहुत बोखलाए हुए हैं ऐसे लोग जो परिवारवाद भाई भतीजावाद और प्रस्टाचार को पोशित करते रहे उन्हें इमानदारी से काम करने वालों से परेशानी हो रही है ऐसे लोगों को देश के हित से समाज के भले से कोई लेना देना नहीं है ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपने कुनबे को फलता फुलता देखना पसंद करते हर प्रोजेक्ट में हर इन्वेस्टमेंट में ये लोग अपने परिवार का स्वार्थ देखते हैं तेलंगना को ऐसे लोगों से बहुत सतर्क रहना जरूरी है भाई और भेनों ब्रश्टा चार और परिवारबाद एक दूसरे से अलग नहीं है जहां परिवारबाद और भाई बतीजावाद होता है बही से हर प्रकार का करप्शन फलना फुलना शुरू हो जाता है परिवारबाद बहुश्वाद का मूल मंत्र ही सब चीजों को कंट्रोल करना होता है परिवारबादी हर जवस्ता पर अपना कंट्रोल रखना चाहते हैं उन्हें ये बिलकुल पसंद नहीं आता कि कोई उनके कंट्रोल को चलेंज करे आपको मैं कुदान देता हूँ आज केंद्र सरकार ने डायलेक बेनिफिट ट्रांसपर डीबी टी व्यवस्ता विक्सित की है आज किसानों को विद्यार्धियों को छोटे व्यपारियों को छोटे कारोबारियों को आर्थिक मदद का पैसा सीधे उनके बैंक खाते में बेजा जाता है हमने देज भर में डीजिटल पेमेंट की व्यवस्ता बढ़ाई है आखिर ये पहले क्यों नहीं हो पाता था ये इसलिए नहीं हुआ क्योंकि परिवारवादी ताकतें व्यवस्ता पर सिस्टिम पर अपना कंट्रोल छोड़ना नहीं चाहते थे किस लाभारथी को क्या लाभ मिले कितना मिले इसका नियंत्रन ये परिवारवादी अपने पास रखना चाहते हैं इससे इनके तीन मतलब सकते थे एक इनके ही परिवार की जैजेकार होती रहे दूसरा करप्चन का पैसा इनके परिवार के पास ही आता रहे और तीसरा जो पैसे गरीब के लिए बेजे जाते हैं वो पैसे इनके ब्रश्ट इको सिस्टिम के अंदर बांटने के काम आ जाए आज मोदी ने ब्रश्टा चार के इसलिए जड़ पर प्रहार कर दिया है मुझे तेलंगना के भाई में बताईए आप जवाब देंगे ब्रश्टा चार के खिलाब लड़ना चाहिए ये नहीं लड़ना चाहिए प्रश्टा चारियों के खिलाब लड़ना चाहिए ये नहीं चाहिए एको प्रश्टा चार से मुख्द करना चाहिए ये नहीं करना चाहिए इतना ही बड़ा प्रश्टा चारी हो कानूनी कदम उठाने चाहिए ये नहीं उठाने चाहिए प्रक्ता चार्यों के खिलाब कानून को काम करने देना चाहिए कि नहीं करने देना चाहिए और इसलिए ये लोग तिल मिलाए हुए है बोखला हट में कुछ भी किये जा रहे हैं कुछ दिन पहले तो ऐसे कई राजनितिक दाल को अदालत में चले गए कौट के पास पहुंची रहे थे कि हमें सुरच्छा दो ये हमारे ब्रस्टा चार्यों की कितावे कोई खोले नहीं कौट के पास गए कौट ने वहाँ भी उनको जटका दे दिया और क्या वापिस भेजिए भाई और बहनों जब सबका साथ सबका विकास की भावना से काम होता है तो सच्चे अर्थों में लोग तंत्रम मजबूत होता है तब बंची तो शोची तो पिड़ी तो को वरियता मिलती है और यही तो बाबा साव आमबेड कर का सपना था यही तो संविधान की सच्ची भावना है जब 2014 में केंद्र सरकार परिवार तंत्र की बेडियों से मुक्त हुई तो क्या परिणाम याया यह पुरा देश देख रहा है बीते नव वर्षों में देश की ग्यारा करोण माताओं बेणों बेटियों को इज़दगर टॉइलेट की सुविधा मिली है इसमें तेलंगना के भी तीस लाग से अधिक परिवारों की माताएं बेहनों को भी यह व्यवस्ता मिली है बीते नव वर्षों में देश में नव करोण से अधिक बेहनों बेटियों को उज़दगर का मुप्त गैस कनेक्शन मिला है तेलंगना के ग्यारा लाग से अधिक गरीब परिवारों को भी इसका लाब मिला है साथियों परिवार तंत्र तेलंगना सहीत देश के करोडों गरीब साथियों से उनका राशन भी लूट लेता था हमारी सरकार में आज असी करोड गरीबों को मुप्त राशन उपलब्द कराया जा रहा है इससे तेलंगना के भी लाखों गरीबों की भी बहुत मदद हुई है हमारी सरकार की नीतियों की वज़र से तेलंगना के लाखों गरीब साथियों को पाच लाख रुपिय तक के मुप्त रिलाश की शुविदा मिली है तेलंगना के एक करोड परिवारों का पहली बार जनदन बैंक खाता खुला है तेलंगना के डाई लाख छोटे उद्धिम्यों को बीना गरंटी का मुद्रा रुण मिला है यहाँ पाच लाख स्ट्रीट वेंडर्स को पहली बार बैंक लोन मिला है तेलंगना के चालिस लाख से अधिक छोटे किसानों को पी एम किसान सम्मान निदी के तहट लगबग नव हजार करोड रुपिये भी मिले यह वो वंचित वर्ग है जिसको पहली बार बरियता मिली है प्रात्पिकता मिली है साथियों जब देश तुष्टी करण से निकल कर सब के संतुष्टी करण की तरफ बढ़ता है तब सच्चा सामाजे किनाय जन्म लेता है आज तेलंगना सहीत पूरा देश संतुष्टी करण के रास्ते पर चलना चाहता है सबका प्रयास से विक्सित होना चाहता है आज भी तेलंगना को जो प्रोजेक्ट मिले हैं वो संतुष्टी करण की भावना से प्रेवित है सबका विकास के लिए समर्पित है आज हादी के अमरित काल में विक्सित भारत के निर्बार के लिए तेलंगना का तेज विकास बहुत जरूरी है आने वाले पचीश साल तेलंगना के लिए भी बहुत महत्वपून है तेलंगना के लोगों को तुष्टी करण तता प्रस्टा चार में डुमी हाई हर ताकतों से ऐसी हर ताकतों से दूर रहना ही तेलंगना के भाग्य को निर्धारित करेगा हमें एक जुड़ होकर तेलंगना से तेलंगना के विकास के सारे सपनों को पूरा करना है इन सारे प्रोजेश के लिए एक बार फिर तेलंगना के मेरे प्यारे भाईयों भाणों को मैं बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ ये मेरे लिए अत्यन संतोस की बात है इतनी बड़ी तादाद मैं तेलंगना के उजवल भविश्य के लिए तेलंगना के विकास के लिए आप हमें आशिरवाद देने के लिए हैं मैं आपका रदय से आभार वेक्त करता हूँ बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवार